Hello friends, welcome back to another video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Ahuja S P A twenty five thousand के बारे में, जो कि एक 2500 वाट आर एम एस पावर का मोनो amplifire होने वाला है। आहूजा की तरफ से आने वाला ये सबसे high wattage P A power amplifier है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस amplifire को अगर हम लेते हैं तो हम इस पर अपने बेस और टॉप किस टाइप से चला सकते हैं, कितने टॉप या फिर कितने बेस हम इसमें चला सकते हैं, कितने वाट तक के। साथ में देखेंगे इस amplifire के कुछ बेसिक डिटेल्स और स्पेसिफिकेशंस, और साथ में बात करेंगे कि इस amplifire को अगर हम लेते हैं तो अभी के डेट में 2024 में इसका price हमें मार्केट में कितना देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले अगर आप हैं इस चैनल पे नए तो कर लीजिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब। डीजे से रिलेटेड ऐसी ही जानकारी आपको इस चैनल पे देखने को मिलती रहती है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए बात कर लेते हैं इस amplifire के बारे में। तो इस amplifire का जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। आहूजा जैसे अपने अदर amplifire का बिल्ड क्वालिटी रखती है, उसी टाइप की बिल्ड क्वालिटी आपको इस amplifire का भी मिल जाता है। तो काफ़ी मजबूत ये amplifire और देखने से भी काफ़ी हैवी लगता है ये amplifire. अगर बात करें इस amplifire के फ्रंट फेस की तो आपको उसमें वॉल्यूम्स के नोब्स मिल जाते हैं, एक मास्टर का और बेस और ट्रेबल का। साथ में आपको एक सिलेक्शन स्विच भी मिल जाता है। अगर आप इस पर स्पीकर बजा रहे हैं तो आप स्पीकर के साइड करके स्पीकर बजा सकते हैं, या फिर अगर आप हॉर्न चलाना चाहते हैं तो आप इस स्विच को हॉर्न के साइड करके आप इस पर हॉर्न बजा सकते हैं। साथ में एक आहूजा का लोगो आपको मिल जाता है और मॉडल नंबर मेंशन किया हुआ है एस पी ए पच्चीस हज़ार, और साथ में नीचे मिल जाता है आपको पी ए पावर amplifire लिखा हुआ। साथ में आपको इसमें एयर पासिंग के लिए होल्स दिए गए हैं जो कि वेंटिलेशन का काम करेंगे इस amplifire के लिए। साथ में आपको इस amplifire में लाइट मिल जाता है जो कि लाइटिंग आपको ये बताता है कि आपने कितने डीबी तक इस amplifire का आउटपुट खोला है। और नीचे भी आपको कुछ लाइट दिख रहे होंगे। बेसिकली ये जो लाइट है ये आपको टेम्परेचर के, ओवरलोड के या फिर फॉल्ट के मिल जाते हैं। साथ में आपको एक ऑन ऑफ का स्विच भी देखने को मिलता है इस amplifire में। और इस amplifire को कैरी करने के लिए आपको इसमें दो मजबूत हैंडल देखने को मिल जाते हैं। साथ में इस amplifire में आपको रैक माउंट भी मिल जाता है, तो आप इस amplifire को ईजिली थ्री यू के फ्लाइट केस में भी कस सकते हैं। तो ये था इस amplifire का फ्रंट फेस जो आपको काफ़ी इजी देखने को मिल जाता है। तो आप इस amplifire को काफ़ी इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस amplifire के स्पेसिफिकेशंस की। तो इस amplifire का जो पावर आउटपुट है वो आपको 2500 वाट आरएमएस देखने को मिलता है और मैक्सिमम पावर की बात करें तो वो आपको 3000 वाट देखने को मिल जाता है। लेकिन काफ़ी सारे भाई लोग इस पर 4000 वाट तक का भी लोड दे के चलाते हैं। तो आप जैसा कि आप जानते हैं कि आहूजा जो ब्रांड है तो इसके जितने भी amplifire है वो काफ़ी ज़्यादा लोड लेके चल जाते हैं, यानी कि कोई दिक्कत होता नहीं है बेसिकली। तो इसलिए इस amplifire पे काफ़ी सारे भाई लोग जो है हमारे डीजे वाले काफ़ी ज़्यादा लोड देके चलाते हैं। तो इस amplifire का जो फ्रीक्वेंसी रेंज है वो 50 हर्ट्ज से 1500 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे ये amplifire वर्क करता है। स्पीकर एंड हॉर्न आउटपुट की बात करें तो आपको इस amplifire में टू ओम्स, फोर ओम्स और 70 वोल्ट और 100 वोल्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आप इस amplifire पे हॉर्न भी चला सकते हैं। अगर पावर सप्लाई की बात करें तो आपको इसमें 220 वोल्ट से लेके 240 वोल्ट तक आपको इसमें एसी करंट देना होगा। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस amplifire के लोड कैलकुलेशन की कि हम इसमें टॉप और बेस किस टाइप से चला सकते हैं, या फिर अगर हम हॉर्न चलाना चाहें तो कितने की क्वांटिटी में हम इस पर हॉर्न चला सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम टू ओम्स पर लोड की। तो अगर हम दो टॉप के लिए बात करें तो आप इसमें फोर ओम इम्पिडेंस का 1300 से 1500 वाट तक के दो टॉप आप इस पे इजीली टू ओम्स पे रन करवा सकते हैं। तो इस टाइप का लोड आप टू ओम्स पे दे सकते हैं, या फिर अगर आप चार टॉप चलाना चाहते हैं टू ओम्स पर ही तो आप एट ओम इम्पिडेंस वाले 700 से 800 वाट के चार टॉप इस amplifire पे इजीली टू ओम्स पे यूज कर सकते हैं। अगर हम बात करें फोर ओम्स लोड पे टॉप चलाने की, यानी कि एक टॉप के लिए, तो जनरली अभी के टाइम में आपको उस टाइप के स्पीकर मार्केट में कम ही देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आप इन फ्यूचर अगर उस टाइप के स्पीकर अवेलेबल होते हैं जिसका वाटेज आपको 1200 से 1400 देखने को मिले, तो उस टाइप के दो स्पीकर और एक एचएफ के साथ में बने टॉप आप इस पे एक टॉप चला सकते हैं फोर ओम्स में। तो चलिए अब बात कर लेते हैं बेस के लिए कि इस amplifire में हम बेस कितने वाट तक के चला सकते हैं। तो अगर हम फोर ओम्स की बात करें तो आप इस amplifire में 1000 वाट से लेके 1300 वाट तक के बेस का यूज कर सकते हैं। दो बेस आप इस पे इजीली चला सकते हैं 1000 वाट से लेके 1300 वाट तक के। अगर आप थोड़ा सा अच्छा रिस्पॉन्स चाहते हैं तो आप 1200 वाट से 1000 वाट तक का बेस चलाइए, यानी कि 1000 वाट या फिर 1200 वाट का बेस चलाइए, तो थोड़ा सा आपको उसका रिजल्ट जो है अच्छा देखने को मिलेगा। अगर हम टू ओम्स की बात करें तो आप इस amplifire पे इजिली 650 वाट के चार बेस का यूज कर सकते हैं, जो कि एक बेस का जो इम्पिडेंस है वो एट ओम बनता है। तो उस हिसाब से जो चार बेस के हमारे इम्पिडेंस बनेंगे वो बनेंगे टू ओम्स। तो आप इस पे इजीली 650 वाट के चार बेस का यूज कर सकते हैं, या फिर Ahuja के तरफ से भी जो 650 वाट का मॉडल आता है वो भी आप इस पे चार चला सकते हैं। अगर बात करें कि इस amplifire में हम हॉर्न कितने चला सकते हैं एलएमटी यूनिट, तो आप 40 वाट का जो एलएमटी यूनिट आता है Ahuja के तरफ से ही, तो 40 वाट का आप इसमें 70 हॉर्न तक यूज कर सकते हैं। आप इसमें 70 से 75 हॉर्न, थोड़ा सा ज़्यादा भी आप चला सकते हैं इसमें। या फिर अगर आप 50 वाट का जो मार्केट में काफ़ी पॉपुलर हॉर्न आता है Ahuja का एलएमटी यूनिट, तो उस टाइप के 60 यूनिट का आप इसमें इजिली यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब एंड ऑफ द वीडियो बात कर लेते हैं इस amplifire के price की। तो इस amplifire का जो price है वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन पैसा वसूल amplifire है, क्योंकि Ahuja के जितने भी amplifire होते हैं वो काफ़ी रिलायबल होते हैं। तो आप इस amplifire को लेने के बाद ये चिंता तो भूल ही जाइए कि amplifire जल्दी ख़राब होने वाला है या फिर ज़्यादा ख़राब होने वाला है। जल्दी इस amplifire में फॉल्ट आपको देखने को नहीं मिलता है और काफ़ी ईजी होता है, तो ऑपरेट करने में भी आपको आसानी होती है। तो इस amplifire का जो price है वो आपको साठ से पैंसठ हज़ार।
के रेंज में मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा टिकाऊ एक पी एम्पलीफायर को लेना तो आप इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं। डीजे या फिर लाइव पर्पस, किसी भी पर्पस में आप इसको यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स ये एम्पलीफायर आपको निकाल के दे देगा। तो चलिए अब इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को एंड। मिलते हैं किसी एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।